Hello friends, welcome to knitting tutor. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये डबल कलर की सॉक्स। बहुत ही स्टाइलिश सी Designer Socks है ये। ये देखिए, दो कलर में मैंने इसको बनाया है। सिंगल कलर में भी आप इसको बना सकते हैं। यहाँ मैंने ये बो अलग से बना के लगाई है इसमें। देखिए, आप चाहें तो इसके बिना भी इसको बना सकते हैं या यहाँ से कोई बीड्स वगैरह लगा सकते हैं। अभी आगे मैं बताऊंगी कि इसको किस किस नंबर के लिए आपको कहाँ कहाँ कितने फंदे बढ़ाने घटाने हैं, कितनी सिलाइयाँ करनी है। ये जो मैंने बनाया है ये मैंने पाँच नंबर के लिए बनाया है। सीधा सीधा मैंने इसको बनाया है। वैसे मैं उल्टा उल्टा बनाती हूँ ज़्यादातर, लेकिन ये चीज़ जो ये जो सॉक्स बनने बनाई है ये पूरी सीधी सीधी बनाई है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। आप इसको किसी भी नंबर के लिए बना रहे हैं, बच्चे का या बड़े का, तीन फंदों से ही हम इसको शुरू करेंगे। ये हो गए हमारे तीन फंदे। हर साइज़ के लिए हमें ये तीन फंदे ही डालने हैं और सीधा सीधा हम बना रहे हैं। अगर आप उल्टा उल्टा बनाने में कंफर्टेबल हैं तो आप इसको उल्टा उल्टा बना सकते हैं और सीधा सीधा बनाने में कंफर्टेबल हैं तो सीधा सीधा बना सकते हैं। सीधा सीधा बनाने में हमारा ये थोड़ा सा फिटिंग ज़्यादा टाइट आती है क्योंकि हमारा सीधा सीधा थोड़ा सा टाइट रहता है और जब हम उल्टा उल्टा बुनते हैं तो थोड़ा ढीला रहता है। देखिए, ये वाला फंदा हम बिना बुना लेंगे, इसको पीछे कर लेंगे और यहाँ पर एक फंदा घटा बढ़ाएंगे। ये इस तरह से, ये इस तरह से भी ले सकते हैं आप और इस तरह से भी ले सकते हैं। यहाँ पर ये फंदा एक बढ़ा दिया, एक फंदा बुनेंगे, फिर यहाँ से ये इस तरह से फंदा बनाएंगे, यहाँ डाल देंगे। ये दोनों तरीके से आप फंदा बढ़ा सकते हैं। ये हो गए। यहाँ पर आप एक मार्कर लगा देंगे, उससे आपको ये आइडिया हो जाएगा कि आपको किस तरफ फंदे बढ़ाने हैं। अगर आप ऐसे ही ध्यान रख सकते हैं तो मार्कर की ज़रूरत नहीं है। ये हम सिर्फ देखने के लिए कि हमें किस साइड पे फंदे बढ़ाने हैं, हमें इस साइड फंदे बढ़ाने हैं और दूसरी साइड हमें ऐसे ही बुनना है। ये तीन फंदे थे, अब हमारे ये पांच फंदे हो गए। अब आ गए हम इधर, जिधर मार्कर है उधर हम फंदे बढ़ाएंगे। पहला फंदा बिना बुना ले लेंगे, धागा पीछे रखेंगे और ये यहाँ से इस तरह से फंदा बना लेंगे और ये डाल देंगे इसमें। बीच के तीन फंदे बुन लेंगे और यहाँ भी इस तरह से भी बना सकते हैं और इस तरह से भी बना सकते हैं।
अब ये दूसरी साइड आ गए, इधर से हम सारे फंदे ऐसे ही बुनेंगे। बस हर बार हमें यही करते जाना है। फंदे जहाँ तक हमें जितने भी नंबर के लिए हम बना रहे हैं उस हिसाब से हम ये फंदे बढ़ाएंगे। कि फिर इधर आ गए, पहला फंदा बिना बुना ले लिया, धागा पीछे लिया और ये इस तरह से क्रॉस करके फंदे को और ये डाल देंगे इसमें। सारे फंदे बुनेंगे लास्ट का एक फंदा छोड़ के, और यहाँ पर भी एक क्रॉस बना देंगे। इधर की सिलाई ऐसे ही बुन लेंगे। हर बार हमारे दो फंदे बढ़ते जा रहे हैं, पहले तीन थे, फिर पाँच हो गए, फिर सात हो गए, अब ये नौ फंदे हो गए। अब की बार हमारे ये ग्यारह फंदे हो जाएंगे हर सिलाई पे, इसकी हर सीधी सिलाई पे, सीधी या उल्टी जिधर भी रखें आप उसी, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये दोनों साइड से हमारा एक जैसा ही दिखेगा। एक फंदा ये बढ़ा लिया, सारे फंदे बुनेंगे। इस तरह से हम इसके फंदे बढ़ाते जाएंगे। ये वाली इधर से सिलाई पूरी ऐसे ही लाएंगे, इधर लाएंगे, एक फंदा बिना बुना लेंगे, एक फंदा बढ़ाएंगे, सारे फंदे बुन लेंगे, लास्ट का फंदा छोड़ के, और फिर एक फंदा बढ़ाएंगे। इसी तरह से हम ये फंदे कंप्लीट होने तक बढ़ाते जाएंगे। ये देखिए इतना बना लिया है हमने, ये एक दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस बीस और एक इक्कीस फंदे हमारे ये हो चुके हैं। अभी हमें इसमें दो फंदे और बढ़ाने हैं। यहाँ से एक फंदा ये बढ़ा लिया, फिर पूरे फंदे बुन लेंगे और एंड में फिर एक फंदा बढ़ाएंगे। इसी तरह से बढ़ाते हुए हमने कंप्लीट करने हैं। ये हमारे पांच फंदों के लिए फंदे हैं। अगर हम ये उल्टा उल्टा बना रहे हैं तो हमारे ये इतने ही फंदों में छः फ-, छः नंबर तक को भी आ जाएगा। और उससे ज़्यादा के लिए अगर आपको बनाना है तो आपको हर नंबर के लिए एक या दो फंदा एक्स्ट्रा रखने होंगे। एक फंदे से भी हो जाएगा अगर हम ये जितने भी नंबर के लिए बनाएं। ऐसे सीधा सीधा हम बना रहे हैं तो ये मैंने पाँच नंबर के लिए तेईस फंदे, छः नंबर के लिए चौबीस, सात नंबर के लिए पच्चीस, इस तरह से एक एक फंदा हर नंबर के लिए आप एक्स्ट्रा करते जाएंगे। अब हमारे ये तेईस फंदे हो चुके हैं पूरे। यहाँ से हमें कोई भी फंदा ना घटाना है ना बढ़ाना है और इनको लंबाई कंप्लीट होने तक बस ऐसे ही बुनते जाना है। जितनी भी लंबाई हम बना रहे हैं अभी मैं ये एक सिलाई ये वाली हमारी उल्टी आ रही है, ये हम जो हमारी बिना फंदे बढ़ाए वाली सिलाई है वो कर रहे हैं हम। अभी तक हमने हर सिलाई पे एक सिलाई पे एक फंदा इधर एक फंदा इधर बढ़ाया है और इधर वाली साइड पे हमने कोई भी फंदा नहीं बढ़ाया। अब आगे हम यहाँ जिधर हमने मार्कर लगाया था यहाँ से हम अभी तक फंदे बढ़ा रहे थे दोनों साइड से, लेकिन अब हमें कोई भी फंदा बढ़ाना नहीं है। बिना फंदा बढ़ाए हुए हम बुनेंगे दोनों साइड से, उल्टी तरफ से भी सीधी तरफ से भी। ये सीधी सीधी सिलाइयाँ बुनते हुए हम इसकी लंबाई कंप्लीट करेंगे। एक फंदे का फ़र्क करना है हमें तो हम जैसे कि हम एक फंदा इधर एक इधर बढ़ाते हैं तो हमारे दो फंदे बढ़ जाते हैं, लेकिन अगर हमें एक ही फंदे का फ़र्क करना है तो आप एक साइड बढ़ा सकते हैं लास्ट वाली सिलाई में, चाहे इधर बढ़ा लें चाहे इधर बढ़ा लें। इस तरह से बिना कोई भी फंदा बढ़ाए बुनते हुए हम अब इसकी लंबाई कंप्लीट करेंगे। ये वाली जो हमारा पार्ट आएगा ये यहाँ से यहाँ तक आएगा इस तरह से, और यहाँ से ये खींचते हुए हम ये नापेंगे यहाँ से, और इसको खींच इस तरह से खींचते हुए नापेंगे और वहाँ तक जहाँ तक हमारा पैर है ये जब आ जाएगी पट्टी वहाँ तक हम इसको इसी तरह से बुनते जाएंगे। ये देखिए ये बिना कोई भी फंदा घटा घटाए बढ़ाए हमने यहाँ तक फंदे घट बढ़ाए इसमें और यहाँ से इसको इसी तरह से बुन दिया। अब हम इसको जिस भी पैर से नाप रहे बना रहे हों, जिस भी पैर के लिए इस तरह से थोड़ा सा खींचते हुए हम ये नाप लेंगे। देखिए हाफ पैर इसमें, एक साइड की पैर इसमें कवर हो जाना चाहिए। उसके बाद हम इसमें दूसरा कलर लगाएंगे। यहाँ से हमने ये दूसरा कलर लगा लिया इसमें। और अब हमें जितनी सिलाइयाँ हमने ये वाली यहाँ से घट बढ़ाने के बाद से जो ये बुनी है उतनी ही सिलाइयाँ हमें ये वाले कलर से बनानी है, बिना कोई भी फंदा घटाए और बढ़ाए हुए। दोनों साइड से सीधा सीधा जैसे कि अभी तक हम बुनते आ रहे हैं वैसे ही बुनेंगे। इस तरह से ये वाली सिलाई बना लेंगे। सारे फंदे बुनने हैं, बिना कोई भी फंदा घटा, ना कोई घटाना है ना बढ़ाना है। जिस तरह से हमने ये वाली पट्टी बुनी है इसी तरह से हम इसको बुनते जाएंगे और जितनी ये बुनी है उतनी ही बुननी है।
देखिए यहाँ से अब इधर आएंगे। देखिए इस तरीके से हम ये दोनों साइडों से एक ही कलर से बुनते हुए ये यहाँ तक की इसकी लंबाई कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिएगा ये इतनी बुनाई हमने बिना कोई भी फंदा घटाए बढ़ाए ये बना ली है। अब ये इस तरह की पट्टी बन गई है। अब हमें जितने फंदे हमने यहाँ से बढ़ाए थे उतने ही फंदे हमें उसी तरीके से यहाँ पर घटाने हैं। तो इसको आप नाप के इस तरह से बना सकते हैं। देखिए जहाँ से हमने ये बढ़ाने बंद किए थे वहाँ तक हमें इसको बुन लेना है। चाहे तो आप ये लाइन गिन के बना लें या नाप के बना लें। अब हमें ये फंदे घटाने शुरू करने हैं। तो देखिए घटाने कैसे हैं। पहला फंदा हम बिना बुना ही लेंगे। ये वाले जो दो फंदे हैं, दो फंदों का एक फंदा करेंगे और बाकी सारे फंदे एंड के तीन फंदे रहने तक ऐसे ही बुन देंगे और लास्ट का एक फंदा छोड़ के उससे पहले वाले दो फंदों का एक फंदा करेंगे। ये हमारी सीधी साइड है, हम सीधी साइड से घटा रहे हैं तो हर बार हमें सीधी साइड पे ही घटाना है और उल्टी साइड से हमें बिना घटाए ही सिलाई बुन लेनी है। देखिए यहाँ ये दो फंदों का एक फंदा करेंगे और एंड का फंदा ऐसे ही बुन देंगे। अब ये हमारे दो फंदे कम हो गए यहाँ पर। ये वाली सिलाई पूरी इसी तरह से बुन लेंगे बिना कोई भी फंदा घटाए हुए। ये देखिए उल्टी साइड से हमने ये पूरी सिलाई सीधी बुनते हुए कंप्लीट कर ली। अब आ गए हम फिर से सीधी साइड पर। यहाँ से ये वाला फंदा बिना बुना लेना है और फिर से दो फंदों का एक फंदा करना है। सारे फंदे ऐसे ही बुन लेंगे हम और फिर से एंड में दो फंदों का एक फंदा करेंगे। और ये हमें बार बार रिपीट करना है जब तक हमारे ये लास्ट के तीन फंदे ना रह जाएं।
ये दो फंदों का एक फंदा कर लिया, ये आ गया। अब यहाँ से आएंगे, यहाँ पर फिर से हमें यही बुनना है, बिना घटाए सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये घटाते हुए हमारी इस तरह की शेप आ गई है। अभी हमारे ये थोड़े फंदे और बाकी हैं, तीन तीन छः तीन नौ फंदे हैं अभी हमारे ये, और ये हमें घटाने हैं। हमें इनको तीन फंदों से शुरू किया था तो हमें ये तीन फंदे रहने तक ही इसको घटाना है। पहला फंदा बिना बुना लेके दो फंदों का एक फंदा किया, बीच के फंदे ऐसे ही बुन लिए और लास्ट के जो तीन फंदे होंगे उनमें से दो का एक करके और एंड का फंदा ऐसे ही बुन दिया। अब हमारे ये सात फंदे रह गए। अब फिर से इधर आ गए, पहला फंदा बिना बुना लिया, दो फंदों का एक फंदा किया। अब ये बीच में हमारा सिर्फ एक फंदा रह गया, यहाँ पर से भी दो फंदों का एक फंदा ले लिया। अब हमारे ये पांच फंदे रह गए। अभी हमें इसमें से दो फंदे और घटा देने हैं और उसके बाद तीन फंदे हम बंद कर देंगे। ये पांच फंदे इस साइड से हमें बिना घटाए बुनने हैं। अब ये पहला फंदा हमने बिना बुना ले लेना है और जो ये तीन फंदे हैं तीनों फंदों का एक फंदा कर देना है। ये देखिए अब तीन फंदे रह गए। ये यहाँ से हमें ये फंदे इधर से ही बंद कर देंगे और या तो दूसरी से ये तीनों फंदे बुन के दूसरी साइड से बुन बंद कर देंगे। ये बुन लिया, ये देखिए इस तरह से ये हमारे बिल्कुल एक जैसा कोना ये तैयार हो गया है। अब थोड़ा सा हम सिलाई के लिए धागा रख के ये धागा काट देंगे और अब हम इसकी सिलाई करेंगे। अब हमें इसकी सिलाई करनी है। तो ये देखिए जब मैं सिलना बताती हूँ तो मैं इस तरह से बताती हूँ कि जिस कलर का जो बुनाई है हमें उसी कलर के धागे से सिलनी है, लेकिन हमें इसको सिलाई करनी है तो ये इस तरीके से सिलाई करनी है। अब इसमें दोनों कलर बराबर आ रहे हैं तो आप इसको किसी भी कलर से सिल सकते हैं, या तो ये कलर ये वाले कलर से सिल दें या तो ये वाले कलर से सिल दें।
नीचे की साइड तो हम सिंपल तरीके से जैसे कि हम सिलते हैं वैसे ही सिल लेंगे तो ये इस तरीके का धागा दिखेगा। लेकिन जब हम सीधी साइड से सिलेंगे तो हम सीधी तरफ से सिलेंगे तो देखिए यहाँ कोई धागा नहीं दिखेगा कि हमने यहाँ किस कलर से धागे से सिला है, ये हमें बिल्कुल पता नहीं चलेगा। तो पहले हम इसको एक साइड सिल लेते हैं और सिलने के लिए आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले आप इसको, ये हमारी सीधी साइड है तो इसको इस तरह से मोड़ेंगे और ये देखेंगे, पहला वाला तो आप चाहे जैसे भी सिल लें। उसके बाद अब हम इसको रखेंगे, इसकी अंदर की साइड येलो कलर है और बाहर की साइड पिंक कलर है, तो हमें इसी तरीके से रख के सिलना है। अब हम अगर हम इसको इस तरह से रखेंगे, यहाँ फ्रंट खोल देंगे और नीचे से सिल देंगे तो इसमें अंदर की साइड पिंक कलर आ जाएगा। हमें इस तरह से नहीं सिलना है, हमें इसको इस तरह से सिलना है। ये हम खुला हुआ पार्ट रखेंगे और नीचे वाला पार्ट हम बंद करेंगे तो हमारी ये दोनों येलो कलर अंदर आ जाएगा। इस तरह से पहला पेयर आप जैसे भी सिलें और दूसरा हमें इसी तरीके से सिलना है। ध्यान देना है कि हमें किस तरह से इसमें लेफ़्ट राइट होगा। ये हमने लेफ़्ट का बना लिया है। अगर हम इसको राइट में पहन लेंगे तो हमारा पिंक कलर अंदर आ जाएगा और ये बाहर हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से हमें इसको सिलना है। तो अब हमें ये ऊपर का फ्रंट खुला रखना है तो हमें यहाँ से सिलना है इसको नीचे से। इसको हम ले लेंगे ऐसे ही। अभी हम इसको इसी तरीके से सिंपल तरीके से जैसे कि हम अक्सर सिलते हैं सिलाई, उसी तरह से सिलना है। और जो फ्रंट साइड है वो मैं अभी बाद में बताऊंगी इसकी कि हमें सीधी साइड से किस तरीके से सिलना है इसको, ताकि हमारा धागा ना दिखे। तो ये मैं सिलाई यहाँ से बुनते हुए इसको सिलते हुए यहाँ तक कंप्लीट कर लेती हूँ पहले। ये देखिए इसकी एक साइड यहाँ से लेके यहाँ तक हमने इसकी सिल दी है। अब आ गए हम इस साइड पे। इस साइड पे मैंने ये मार्कर लगा दिया है, ये इसमें यहाँ से यहाँ तक गिन के कि हमारी ये कितनी जगह है, इस तरह से खींच के ये आ जाएगी। तो ये मैंने मार्कर लगा दिया है। अब हमें यहाँ से लेके यहाँ तक सिलना है। दोनों कलर इसमें बराबर हैं तो हम कोई भी कलर इसमें ले सकते हैं, चाहे ये कलर से सिल लें चाहे ये कलर से सिल लें। ये हमारी सीधी साइड है, सीधी साइड से हम इसको सिल रहे हैं। तो ये देखिए जो हम ये बिना बुना फंदा लेते हैं, हमारी ये चेन बनती जाती है। यहाँ से ये लेंगे, एक टाँका इधर ले लिया और जहाँ से हमने पहले लिया था यहाँ से अगले टाँके में ये ले लिया। इसी तरह से फिर यहाँ से अगले वाले में लेंगे और यहाँ से फिर इस अगले वाले में लेंगे। इस तरह से दो तीन टाँके ये लेके और फिर हम इनको खींच देंगे। ये देखिए इस तरीके की हमारी ये सिलाई आ जाएगी। एक बार और देख लेते हैं। यहाँ से ये लिया, यहाँ से ये लिया, फिर यहीं से इस होल से अगले वाले में लेंगे और इस होल से अगले वाले में लेंगे और दो तीन टाँके लेने के बाद हम इनको ऐसे खींच देंगे। तो ये इस तरीके की सिलाई आ जाएगी। यहाँ पर हमें कोई भी ये नहीं दिखेगा कि हमने किस कलर के धागे से सिला है। चाहे तो आप एक एक टाँका पकड़ ही इस तरह से खींच दें, ज़्यादा लंबा धागा आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से यहाँ से हम ये पूरा सिल देंगे। अगर कोई टाँका किसी भी साइड से इधर से एक्स्ट्रा हो रहे हैं या इधर से एक्स्ट्रा हो रहे हैं तो आप यहाँ से ना लेके, जिस तरह से हम ये इस वाले होल में से हमने लिया था तो यहाँ से ले रहे हैं, आप यहाँ से ना लेके यहाँ से ले लें उस टाँके को, तो ये एडजस्ट हो जाएगा। जिस भी साइड का एक्स्ट्रा आ रहा होगा उस उस साइड का हम इस तरीके से सिल देंगे। ये देखिए इस तरह से फिनिशिंग के साथ इसकी सिलाई आ जाएगी। ये देखिए इस तरीके की हमने इसकी सिलाई कर ली है कंप्लीट। अब हमें इसकी ये बो बनानी है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो बनाएं, ना चाहें तो ना बनाएं। इसको इसी तरह से भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये जैसे मैंने बनाया है वो मैं बता देती हूँ। आठ फंदे हमने इसमें डालने हैं, ढीले ढीले डालेंगे। ये हो गया आठ फंदे। अब इसको उल्टा उल्टा बुनते हुए हम इसकी सात लाइन कंप्लीट करेंगे। सीधा सीधा भी आप इसको बुन सकते हैं और उल्टा उल्टा भी बुन सकते हैं, जैसे भी आप कंफर्टेबल हों। ये बुन लिया, फिर यहाँ से भी उल्टा। इस तरह से हमें एक लाइन हमारी ये बन गई है इधर से और एक इधर से। इसी तरह से हम सात लाइन इसकी कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इतना बुनते हुए हमने ये एक दो तीन चार पाँच छः सात लाइन इसकी कंप्लीट कर ली है। अब इधर आ जाएंगे हम तो हम सात लाइन ही ये वाले कलर से कंप्लीट करेंगे इसकी। इसी तरह से दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते हुए सात लाइन हम ये वाले कलर से कंप्लीट करेंगे। आप चाहें तो एक ही कलर की भी लगा सकते हैं ये, लेकिन मैंने दोनों साइड में अलग-अलग कलर है इसीलिए मैंने दोनों साइड में अलग-अलग कलर से लगाई है ये। इस तरह से बुनते हुए हम सात लाइन ही इसकी कंप्लीट कर लेंगे। सातवीं लाइन पे हम बंद कर देंगे, छः लाइन कंप्लीट करेंगे और सातवीं लाइन पे हम इसको बंद कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए हमारी यहाँ छः लाइन कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हम जब इधर की साइड से ही इसको बंद कर देंगे तो सातवीं लाइन हमारी ये बंद करते हुए बन जाएगी। ढीला ढीला हम इसको बंद कर देंगे, बहुत ज़्यादा ढीला नहीं करेंगे कि फिनिशिंग ख़राब हो जाए, क्योंकि इसमें फिनिशिंग भी ज़रूरी है, और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं करेंगे हम इसको।
ये हो गया हमारा ये कंप्लीट। ये धागे हम दोनों साइड के इस तरह से क्रोशिया से पकड़ लेंगे या तो सुई में लेके सुई से इसको पीछे निकाल देंगे ताकि हमारी ये फिनिशिंग अच्छे से आए, फिनिशिंग ख़राब ना हो। इसी तरह से ये वाला धागा भी कर देंगे। और इससे हम यहाँ से ये इस तरह से ये टाँके लेते हुए और इसको बांध देंगे यहाँ पर और इसी धागे से हम इसको टाँक देंगे। देखिए ये हमारा हो गया। इस तरीके से हम इसको यहाँ सुई से टाँक टाँके लगा देंगे नीचे से लेके इसको इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हमने ये सुई से टाँक दी है। और ये धागा हम पीछे ले जाके इस तरह से कैंची से काट देंगे, सुई से ले जाके। सुई से भी कर सकते हैं आप इसको, क्रोशिया से भी कर सकते हैं। और ये देखिए ये पिंक कलर दोनों बाहर की साइड आए हैं और ये येलो कलर अंदर की साइड। और अगर आप ये पैर बदल के पहनेंगे, ये वाला इस पैर में और ये वाला इस पैर में, तो पिंक कलर अंदर आ जाएगा और वाइट दोनों बाहर हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको इसको ध्यान रखना है। और देखिए बहुत ही प्यारी सी ये सॉक्स बन के तैयार हुई है। उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.